अलीगढ़ में लक्ष्मीबाई मार्ग मैरिस रोड स्थित द परसू एडवांस फिजियोथेरेपी क्लिनिक पर cpr यानी कार्डियोपल्मोनरी रिससिटेशन पर एक दिवसीय वर्कशॉप का आयोजन किया गया। वर्कशॉप की मेंटर डॉक्टर मीता सक्सैना ने cpr का डेमो करके दिखाया। उन्होंने बताया कि cpr एक प्राथमिक चिकित्सा है। जब कोई सांस लेने में असमर्थ हो जाए, बेहोश हो जाए या कार्डियक अरेस्ट आ जाए, तब सबसे पहले और समय पर cpr देने से किसी की भी जान बचाई जा सकती है। इसे संजीवनी क्रिया भी कहते हैं। cpr प्रक्रिया में मरीज की छाती को दबाना और मुंह से सांस देना, जिसे माउथ टू माउथ रेस्पिरेशन कहते हैं, शामिल है। उन्होंने बताया, जब हृदय की धड़कन रुक जाती है तो शरीर को ऑक्सीजन युक्त रक्त नहीं मिल पाता, जिसकी कमी से कुछ ही मिनटों में मस्तिष्क को नुकसान हो सकता है। cpr से मस्तिष्क और अन्य अंगों में ऑक्सीजन युक्त रक्त का प्रभाव तब तक जारी रखा जा सकता है जब तक आपातकालीन चिकित्सा उपचार न मिल जाए। द परसू के निदेशक डॉक्टर पारुल वाशनी ने बताया कि डॉक्टर मीता सक्सैना ने उपस्थित सभी स्टूडेंट्स को cpr का सही तरीका तथा सही समय की जानकारी दी और सभी स्टूडेंट्स ने इस जानकारी को समझा और इसका लाभ अपने जीवन में बहुतों की जिंदगी बचाने के लिए प्रयोग करने का वादा किया।
ये मैं सिखाना चाह रही हूँ कि कोई भी, हर इंसान जो है कि कोई बेहोश अगर आपको मिल जाए जिसकी दिल की धड़कनें रुक गई, आप उसको हेल्प कर सकते हैं। और कैसे हेल्प कर सकते हैं ये मैं सबको सिखा रही हूँ। तो अगर आपको कोई बेहोश यहाँ मिले तो सबसे पहले आपको आके कंधों पे टैप करके ज़ोर से आवाज़ में पूछना चाहिए कि ठीक हो, ठीक हो। फिर उसकी पल्स चेक करनी हो। गर्दन में जो सबसे हार्ड, जो स्ट्रॉन्ग पल्स होती है वो यहाँ होती है, यहाँ चेक करनी चाहिए। अगर आपको नहीं मिलती, साइमल्टेनियसली आपको नज़र घुमानी चाहिए पेट और छाती की तरफ कि क्या मूवमेंट हो रहा है, सांस ले रहा है कि नहीं। अगर ये सब चीज़ें आपको नहीं मिले तो आपको सीधे उसके चेस्ट पे चेस्ट कंप्रेशंस करनी चाहिए, जिससे आप दिल को सपोर्ट करके सर्कुलेशन बनाए रखते हैं। उसको करने के लिए हम इसको यहाँ जो सॉफ्ट पोर्शन होता है पेट का, उसके दो उंगल ऊपर यहाँ बिल्कुल सेंटर में सीध में इसके यहाँ रखते हैं हाथ, इस तरह से उसके ऊपर पोजीशन यूं बिल्कुल हाथ सीधे करके, और फिर आप one, one hundred to one twenty per minute compressions करते हैं। दो इंच दब, दबना चाहिए छाती नीचे। Four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, six, seven, eight, nine, twenty, one, three, four, five, six, seven, eight, nine, thirty. One, two. खैर मैं तो इनको हिला रही हूँ, मुझे ही हिलना पड़ेगा, है ना। दैट इज शॉर्टकट हम कर रहे हैं। अगर आप अकेले हैं इसको कर सकते हैं, आपको आता है करिए, अदरवाइज आप चेस्ट कंप्रेशंस अकेले भी कर सकते हैं। Seven, eight, nine, ten, eleven, Thirty, forty, fifty, sixty, seventy, eighty, ninety, twenty. और साथ साथ आपको लोगों को, आसपास के लोगों को मदद लेनी चाहिए।
मैं doctor Parul Varshney, director of the Parsu physiotherapy clinic, Laxmibai Marg, Maris road, Aligarh से। और द परसू पर आज एक छोटी सी वर्कशॉप का आयोजन किया गया था, जिसमें मैं तहे दिल से धन्यवाद देना चाहती हूँ डॉक्टर मीता सक्सेना का, जो अलीगढ़ की एक जानी मानी एनेस्थेटिक्स हैं और इन्होंने हमारे क्लिनिक पर काफ़ी जो है दिनों से शोल्डर का ट्रीटमेंट भी ले रही थी और काफ़ी आराम भी मिला। और शोल्डर के बाद आज मैंने इन्हीं मैम की मदद के द्वारा अपने स्टाफ को cpr टेक्निक के बारे में जानकारी देने की कोशिश करी। cpr एक प्राइमरी चिकित्सक टेक्निक है जिसमें अचानक बेहोश होने पर व्यक्ति की सांस लेना रुक जाता है, जिसको हम कार्डिक अरेस्ट कहते हैं। कार्डिक अरेस्ट का मतलब ये है कि जो हमारा हार्ट है वहाँ से ब्लड का सर्कुलेशन बॉडी के अदर पार्ट तक नहीं पहुँच रहा होता। तो cpr के द्वारा हम लगातार उसको पंप करने से जो हमारा अरे कार्डिक अरेस्ट व्यक्ति है उसको ब्लड का फ्लो दोबारा हो जाता है और जो है एक ब्रेन तक वो पहुँच सकता है और इसको हम लगातार करते रहते हैं। और इसमें तीस तीस के रिपीटेशन पाँच सेट किए जाते हैं और ये नहीं कि दो चार रिपीटेशन करके ख़त्म कर दिया जाता है। यही जानकारी मैंने आज अपने स्टाफ को देकर इसका स्टाफ को देने की कोशिश करी है ताकि ये इस तरीके की जानकारी मिलती रहे और एक मेरे स्टाफ को जानकारी मिलती रहे इन चीज़ों की। मेरा ये फिजियोथेरेपी एडवांस क्लिनिक है और यहाँ पर जो है मैं फिजियोथेरेपी टेक्निक के द्वारा काफ़ी हद तक कंजर्वेटिव ट्रीटमेंट करना करती हूँ, जिसमें कि हमारे टेनिस एल्बो है, शोल्डर है, रोटेटर कफ इंजरी है, फ्रैक्चर केसेस हैं, जिससे कि फ्रैक्चर केस के बाद हमारे जॉइंट जाम हो जाते हैं, उनकी टेक्निक्स के बारे में। इसके अलावा हमारे यहाँ पोस्ट नेटल प्री नेटल एक्सरसाइज भी की जाती है। साथ में चाइल्ड डेवलपमेंट सेंटर भी है मेरे क्लिनिक पर, जिसमें कि हम जो कि स्पेशल चाइल्ड होते हैं उनके हम ट्रीटमेंट करते हैं। और इस तरीके के आयोजन मैं चाहूँगी अपने क्लिनिक में दोबारा करती रहूँ।